जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं दोस्तों रेलवे रिक्रूटमेंट अपडेट की तरफ, जहां पर एसआई और CONSTABLE की रिक्रूटमेंट निकाली गई है। आप सभी छात्र ने इसका फॉर्म भी भर दिया होगा, लेकिन 16 मई के डेट में यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है और ये वन टाइम अपॉर्चुनिटी है आपके पेमेंट करने को लेकर। तो चलिए इस नोटिफिकेशन को देखते हैं और समझते हैं। जो छात्रों का सवाल यहाँ पे उठ रहा है कि क्या ये नोटिफिकेशन में ये कहा गया है कि यहाँ उन सबको मौका मिलेगा जो कि फॉर्म नहीं भी भरे हैं, क्या वो सभी पेमेंट कर सकते हैं, फॉर्म फिर से भर सकते हैं? तो नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। यहाँ पे मैं आपको पहले यहाँ पे बता दूं, ये अपडेट किया गया है उन छात्रों के लिए, अटेंशन दिया जा रहा है उनको जो कि एप्लीकेंट है इस फॉर्म को भर के। अब जी हाँ, जिन्होंने एप्लीकेशन सबमिट कर दिया है, जिन कैंडिडेट ने सबमिट कर दिया है एडवर्टीजमेंट संख्या 1 2024 को लेकर, जहां सब इंस्पेक्टर एग्जीक्यूटिव और सब, अ, CONSTABLE एग्जीक्यूटिव का पोस्ट निकाला गया था उनके पेमेंट को लेकर क्या बातें कही गई है यहाँ पे देखते हैं हम लोग। तो यहाँ बोला जा रहा है कि in the view of the many queries complaint arise the closing date of the fee payment. देखिए, बहुत सारे छात्र कंप्लेन कर रहे थे यहाँ पे कि आ, सर हम लोगों ने तो फॉर्म भर दिया है लेकिन पेमेंट जो है हमारा नहीं हो पाया है, कुछ टेक्निकल एरर आए कहीं कहीं, और बहुत सारे छात्र का ऐसे साथ जो है, आ, दिक्कत हो रही थी। और ये अभी तक के इतिहास में रेलवे ने पहली बार ऐसा काम किया है कि आपको पेमेंट करने को लेकर जो है फिर से डेट को एक्सटेंड किया है। तो फिलहाल आपको बता दें कि ये क्वेरीज कंप्लेंट की गई है जहाँ पे क्लोजिंग डेट तक जो है फीस पेमेंट नहीं हो पाया है। Already submitted online applicant C E N संख्या जो है आपका आरपीएफ 1 2024 और 2 2024 जो कि एसआई और, अ, CONSTABLE की वैकेंसीज को लेकर है। It has been decide to provide the opportunity for the payment of the application fee तो those the candidate who have submitted their online application before the closing date. देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि 14 मई से पहले जिनका पेमेंट फेल हो गया है उनको भी, और जिन्होंने पेमेंट किया और पेमेंट नहीं या फिर पेमेंट कर ही नहीं पाए हैं उनको भी, लेकिन एप्लीकेशन फॉर्म उन्होंने भरा है, यहाँ पे उनकी बातें कही जा रही है। तो उनको यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप लोग जो है, आप लोग के लिए डेट यहाँ पे एक्सटेंड किया जा रहा है कि पेमेंट कर लीजिए। यहाँ पे the fees payment window, uh, for the such candidate will available from the eighteenth of May 2024 to twentieth of May 2024, यानी कि 18 मई से लेकर जो है 20 मई के बीच में आपके लिए ये लिंक एक्टिवेट किया जा रहा है, जिसके माध्यम से आप लोग जो है यहाँ पे इसका पेमेंट कर सके। ये जानकारी यहाँ से दी गई है। कहा जा रहा है कि those candidate who have submitted their online application before the closing date, uh, that is, uh, fourteenth of May. देखिए 14 मई लास्ट डेट था, uh, एंड मैंने इसके बारे में जो है जानकारी भी आपको दी है अपने, uh, Official Website पे, जो कि की एजुकेशन डॉट इन का है, जाके वहाँ से चेक भी कर लीजिएगा। उनको ये मौका दिया जा रहा है and unable to pay the fee, और वो पे, पेमेंट नहीं करने में अन-, यहाँ पे अनसक्सेसफुल रहे हैं, can now pay fee by the click the pay now section. Pay now button है वहाँ पर आपको जाकर पेमेंट करने का, जहाँ पे आपको क्लिक करना होगा और जो है एप्लीकेशन हिस्ट्री पेज आपका ओपन होगा, जहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा अपने यूजर क्रेडेंशियल के द्वारा।
आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड आपके पास हो गए, आप लॉगिन कर लेंगे। No further correspondence will be intended intended for the those candidate who have the failed to the pay the during above the period of the 18th of May to 20th of, मतलब बोला जा रहा है कि 18 मई से लेकर 20 मई के बीच में अगर आपका ने पेमेंट नहीं किया तो फिर से दोबारा आपका ये पेमेंट करने का लिंक जो है एक्टिवेट जो हुआ है वो एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। और कैंडिडेट को ये भी एडवाइस किया जा रहा है, रेफर किया जा रहा है कि वेबसाइट जो है RRB का ये कुछ टाइम के लिए आपको ये पेमेंट करने के लिए लिंक अपडेट दे रहा है इस रिक्रूटमेंट प्रोसेस में। Please do not mislead by any unauthorised या अन एनी ऑथेंटिकेटेड सोर्सेज, मतलब कोई ऐसा ना हो कि आपको जो है दिग्भ्रमित कर दे और आपसे पैसे ले ले और आपका पेमेंट भी ना करे या फिर आपको बोले कि हम नौकरी दिलाएंगे, ऐसे लोगों के चक्कर में नहीं फंसना है। खैर, यहाँ पे पेमेंट करने को लेकर अगर आपको कोई समस्या हो रही है तो आप दिए गए इन नंबर्स पे कॉल करें, है ना। और ये या तो फिर ये जो वेब लिंक है मेल करने को लेकर, यहाँ पे जो ईमेल आईडी जो दिया गया है इस पे आप मेल भी कर सकते हैं। और ये टाइमिंग जो है सुबह 10 से शाम के 5 बजे के बीच होना चाहिए, कोई छुट्टी का टाइम नहीं होना चाहिए, कोई छुट्टी का दिन भी नहीं होना चाहिए, तो आपको यहाँ से हेल्प किया जाएगा। तो दोस्तों ये जो छोटी सी अपडेट है हमने आप तक साझा किया है, ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट्स पे देखने को मिल जाएंगे, जो कि मैंने यहाँ पे RRB भोपाल का ये ऑफिशियल वेबसाइट खोल रखा है, जहाँ पे ये ऑफिशियल अपडेट अभी अभी जारी हुआ है, जो कि हमने आप तक साझा किया है। अगर आप इनके प्रैक्टिस सेट लगाना चाहते हैं तो आप हमारे Application पे जाएं, वहाँ पे RPF CONSTABLE और SI के प्रैक्टिस सेट अवेलेबल है, आप वहाँ से जाके जो है प्रैक्टिस सेट भी देख सकते हैं और इसको अटेंड कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। जय हिंद।